जय हिंद दोस्तों, Bhaskar.G.Science में आपका फिर से स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक्स है AI part four, artificial intelligence part four. इसमें हम आपको बताएंगे कि artificial intelligence का इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंस क्या है, यानी हमारे आर्थिक महत्व पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है और क्या दुष्प्रभाव पड़ सकता है। किसी भी आई हुई नई टेक्नोलॉजी, चाहे वो नई टेक्नोलॉजी चाहे आपके, अ, computer के क्षेत्र में हो, कृषि के क्षेत्र में हो, या फिजिक्स के क्षेत्र में हो, केमिस्ट्री के क्षेत्र में हो, किसी भी क्षेत्र में हो, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो, उस क्षेत्र में आई हुई जो नई टेक्नोलॉजी है उस टेक्नोलॉजी का हमको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जानना ही बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कहने का मतलब कि जब ईंट का भट्ठा लगाया गया तो यह नहीं सोचा गया कि ईंट का भट्ठा तो लगाया जा रहा है, लेकिन इससे उठने वाला जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हमारे वायुमंडल को बहुत ही गर्म कर देगा, बहुत ही गर्म कर देगा, जिससे क्या हो सकता है कि हमारे वायुमंडल का टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी पहुंच सकता है। तो ये नहीं सोचा गया, लेकिन अब सोचा भी गया होगा, लेकिन उसमें मजबूरी रही होगी रोजगार की। तो इसी प्रकार से हम आपको यहाँ artificial intelligence की इंपॉर्टेंस बताएंगे। इंपॉर्टेंस में आपको दोनों जानना जरूरी है, एक harmful importance, useful importance, useful importance. Harmful में सबसे पहले हम इसका खतरनाक जानेंगे। खतरनाक मतलब इसके हानिकारक क्या प्रभाव पड़ सकते हैं। हानिकारक में हम आपको बता दें कि जैसे हमारी ही आवाज़ को किसी ने ले लिया, हमारी ही आवाज़ को लेकर के वो क्या कर दिया, chatgpt पर वह चैट करने लगा कि हमारा आवाज़ भेज दिया, हमारा आवाज़ भेज करके वो बोल दिया कि भाई इसके रिलेटिव को हैंगिंग करने लगा, इसके रिलेटिव को यह मैसेज भेजो हम कि मैं तुमको यहाँ बुला रहा हूँ, रात को ग्यारह बजे पुल के नीचे बुला रहा हूँ, तुम मुझको इस नंबर पर पैसा भेज दो। तो ये इसका क्या हो गया कि हार्मफुल इंपॉर्टेंस। लेकिन यूजफुल इंपॉर्टेंस क्या है? यूजफुल इंपॉर्टेंस में हम आपको बता दें, यूजफुल में जैसे जो काम हमको करने के लिए घंटों, महीनों या पूरा दिन का दिन समय लगता था, तो ये artificial intelligence क्या करता है कि या किसी, किसी भी computer पर जो प्रोग्राम था उस प्रोग्राम को पुराने माने वेबसाइट के माध्यम से या अन्य माध्यम से जो चलते थे, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल से जो चलते थे, उनकी अपेक्षा यह क्या कर सकता है, कम से कम दस गुना कम समय में यह artificial intelligence आपके कार्य को, अ, तरक्की दे सकता है। लेकिन आप यह जान लीजिए कि जैसे हम चाहे किसी भी, अ, प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे, चाहे वो chatgpt होगा या Chat bot होगा या वेबसाइट माइक्रोसॉफ्ट, तो कहीं भी आप जाएंगे तो दो चीज़ें आपको ज़रूर मिलेंगी, यानी कि हार्मफुल यूज़फुल और यूज, यूज़फुल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट। तो इन दोनों इंपॉर्टेंस में आप यह गौर करेंगे कि दोनों जगह हम क्या कर रहे हैं, डाटा का ही यूज कर रहे हैं। तो अब आप कहेंगे कि यह यहाँ से कोई फ्रॉड करके निकल जाएगा, नहीं, जो डाटा रिकॉर्डेड AI के पास यूजफुल के लिए रिकॉर्डेड है वही क्या है, वह हार्मफुल के लिए भी है। तो AI यह जानता है कि मैं गलत क्या कर रहा हूँ और सही क्या कर रहा हूँ। तो इस प्रकार से AI के यूजफुल और हार्मफुल इंपॉर्टेंस, दोनों इंपॉर्टेंस को जानते हुए हम क्या कर सकते हैं, अपने नुकसान को बचा सकते हैं। ऐसा कहा जा रहा है। नेक्स्ट आगे देखते हैं कि AI के आने से बहुत सी नौकरियां जा रही हैं, लेकिन ये तो बात सही है कि जैसे जेसीबी के आने से पहले क्या था कि तमाम मजदूरों की कमी हो गई, लेकिन अब आप देख रहे हैं मजदूर गड्ढा खोदने के लिए मिलते ही नहीं हैं। वो कहाँ चले गए मजदूर? वो भी क्या करे चले गए उसी की टेक्नोलॉजी में। जैसे जेसीबी क्या करता है, बहुत बड़ा गड्ढा खोद तो देता है, लेकिन उसकी फिनिशिंग वो नहीं कर सकता, उसकी ड्रेसिंग वो नहीं कर सकता। तो उसकी फिनिशिंग और ड्रेसिंग करने में खोदने से ज़्यादा मजदूर लग जा रहे हैं। तो दोस्तों ये चीज़ दिमाग से निकाल दीजिए कि कोई टेक्नोलॉजी आती है तो आपकी नौकरी को खा जाएगी, ऐसा नहीं है। आपकी नौकरी को वह क्या करती है, मॉडिफाइड करती है। तो मॉडिफाइड करके आपको गलत तरीके से यह मतलब जो हमारा सिस्टम था उस सिस्टम में खाली परिवर्तन हो रहा है। तो एक नौकरी जाएगी तो दस नौकरी आएगी।